हमने उम्मीदों को कभी टूटने नहीं दिया और साथ भी कभी किसी का छूटने नहीं दिया। बड़े होते गए, जिम्मेदारियां बढ़ती गईं, बढ़ती जिम्मेदारियों के बीच अपने सपने टूटते गए। सबकी ज़रूरतों को पूरा करते करते अब थक गया हूँ मैं। ऐसा लगता है कि एक ही काम को कर कर के अब पक गया हूँ मैं। Thank you. ज़िंदगी बहुत अच्छी तो नहीं, मगर जीना अभी बाकी है। ठीक है, तो शुरू करते हैं कि नाइन्टीज़ में पैदा हुआ तब एक छोटा सा बच्चा था। नाइन्टीज़ में पैदा हुआ तब एक छोटा सा बच्चा था जो जल्दी बड़े होना चाहता था, लेकिन अब सोचता हूँ कि शायद बचपन ही सबसे अच्छा था। सपने थोड़े बड़े थे, मेरे सपने थोड़े बड़े थे, लेकिन कैसे बताऊँ कि सपनों के बीच मेरे अपने ही खड़े थे। कुछ अलग करना चाहता था, कुछ अलग करना चाहता था, लेकिन जो चाहता वो शायद कोई दे नहीं पाता था। उम्मीदों को कभी टूटने नहीं दिया, हमने उम्मीदों को कभी टूटने नहीं दिया और साथ भी कभी किसी का छूटने नहीं दिया। बड़े होते गए, जिम्मेदारियां बढ़ती गईं, बढ़ती जिम्मेदारियों के बीच अपने सपने टूटते गए। सबकी ज़रूरतों को पूरा करते करते अब थक गया हूँ मैं। ऐसा लगता है कि एक ही काम को कर कर के अब पक गया हूँ मैं। Thank you. सपने देखना तो छोड़ चुका हूँ मैं, सपने देखना तो छोड़ चुका हूँ मैं, क्योंकि शायद अपने सपनों से अपनी ही राहें मोड़ चुका हूँ मैं। वक्त निकल रहा है, हर रात गुजर रही है, हर सपना टूट रहा है, हर आस बिखर रही है। वक्त निकल रहा है, हर रात गुजर रही है, हर सपना टूट रहा है, हर आस बिखर रही है, लेकिन लेकिन ज़िंदगी अभी ख़त्म नहीं हुई, वक्त अभी भी बाकी है। ज़िंदगी अभी ख़त्म नहीं हुई, वक्त अभी भी बाकी है। मुश्किलें चाहे हज़ार हों, मगर हौसला अभी भी काफ़ी है। Thank you. अब जो वक्त आएगा उम्मीदें वो नहीं लाएगा। जो होना था वो तो हो गया, जो होना था वो तो हो गया, आने वाला कल अपनी अब एक अलग पहचान बनाएगा। Thank you, thank you. भले छूट गए वो रास्ते मेरे, भले छूट गए वो रास्ते मेरे, मगर मंजिलें अभी भी बाकी हैं। हज़ारों मुश्किलों के बाद भी मेरा जीवन मेरा साथी है। मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी तो नहीं, मगर जीना अभी बाकी है, मगर जीना अभी बाकी है। एक लड़की है जो अपनों को अपने से ज़्यादा जानती है। ठीक है, तो पल भर में ही किसी को भी अपना बना लेती है, पल भर में ही किसी को भी अपना बना लेती है। किसी रोते हुए को वो तो हंसना तुरंत सिखा देती है।
थोड़ी ज़िद्दी सी है, थोड़ी ज़िद्दी सी है, लेकिन प्यार से समझाने से सब समझ जाती है। रिप्लाई भले किसी किसी को ही करती हो, रिप्लाई भले किसी किसी को ही करती हो, मगर मैसेज सबके वो बड़े ध्यान से पढ़ती है। हाँ, एक लड़की है जो अपनों को अपने से ज़्यादा जानती है। Thank you. कहना किसी की नहीं सुनती है, कहना किसी की नहीं सुनती है, मगर एक इंसान है जिसको वो खुद से ज़्यादा मानती है। मेरी हर बात से वो इनकार करती है, मगर खुद की बात भी वो कहाँ जानती है।
क्या बात है, क्या बात है।
लेकिन मुश्किलें कितने भी हो, हर मुश्किलों को वो बड़े अच्छे से संभालती है, हर मुश्किलों को वो बड़े अच्छे से संभालती है। इसको ज़िंदगी का तजुर्बा कहें या वक्त का इंसाफ, अपने अपनों की हर बात वो बिना कहे समझ जाती है। एक लड़की है जो अपनों को अपने से ज़्यादा जानती है। लास्ट है, उम्र में भले ही अभी कच्ची है, उम्र में भले ही अभी कच्ची है, मगर हर हिसाब में वो बड़ी ही पक्की है। क्या खोया क्या पाया, हर चीज़ का हिसाब सिर्फ वो अपनी तन्हाई में ही करती है। कुछ खोने के डर से कभी रुकती नहीं है, कुछ खोने के डर से कभी रुकती नहीं है, क्योंकि डर के आगे जीत है और वो अपनी मंजिल को पाने के लिए पूरे दिल से मेहनत करती है। अपनी हर बात वो अपने मन में रखती है, अपनी हर बात वो अपने मन में रखती है, लेकिन अपने अपनों का बहुत अच्छे से ध्यान भी रखती है, क्योंकि एक लड़की है जो अपनों को अपने से ज़्यादा जानती है। Thank you.